दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है देश रोजाना के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर इस समय सरगर्मियां बहुत जोरों पर हैं। राजनीतिक दल तैयारी कर रहे हैं कि कहां पर किस नेता को अपना चेहरा बनाया जाए, यानी कि खासकर कांग्रेस हो या भारतीय जनता पार्टी हो, ये दोनों पार्टियों के अंदर इस समय उम्मीदवारों की बड़ी भारी दौड़ है। दोनों पार्टियों के पास में सभी विधानसभा क्षेत्रों में अगर कहें तो बड़ी संख्या में नेताओं की भीड़ है जो वहां पर टिकट चाहती है। लेकिन राजनीतिक दलों के लिए ये जरूरी है कि जिस चेहरे को वो अपना चेहरा बनाए, यानी कि जिस चेहरे को अपना चेहरा बना करके विधानसभा चुनाव में उतारा जाए, उसकी जीत की गारंटी क्या हो, ये राजनीतिक दलों की सोच में सबसे पहले आता है। जहां राजनीतिक दल अपनी तैयारी करते हैं तो वहीं पॉलिटिकल जो लोग हैं, नेता हैं, जिनको चुनाव लड़ना है, उनके लिए भी होता है कि जिस राजनीतिक दल में है उनको अगर क्या वहां टिकट मिल जाएगी, अगर टिकट नहीं मिलेगी तो फिर वो कहाँ जाएंगे, क्या वो निर्दलीय लड़ेंगे और या फिर किसी और पार्टी का दामन थाम करके, यानी कि दल को बदल करके और अपने लिए एक सुनिश्चित जगह तय करेंगे। सारी बात का जिक्र आपसे इसलिए कि क्योंकि जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, राजनेताओं के बीच और आम जनता के बीच जो राजनीति में रुचि रखते हैं उनमें ये चर्चाएं बड़ी तेज हैं कि अमुक नेताजी अमुक दल को जिसमें है उसको बदल सकते हैं और या फिर वहां पर उनका टिकट पक्का हो जाएगा। मैं इस वीडियो में आपके साथ हूं दक्षिण हरियाणा की गुरुग्राम जिले की एक महत्वपूर्ण विधानसभा सीट जो 2007 के परिसीमन के बाद अस्तित्व में आई और जहां पर 2009 में पहला चुनाव हुआ बादशाहपुर को लेकर। बादशाहपुर यानी कि बादशाह बनाने वाली सीट, ये विधानसभा सीट जहां पर कि तीन अभी तक चुनाव हो चुके हैं, 2009, 2014 और 2019, और तीनों ही चुनावों में यहां पर जो नेता विधायक बने वो अलग-अलग दल के बने, यानी कि तीनों बार यहां पर राजनीतिक दलों के झंडे डंडे चेहरे सब बदल गए और हर बार नया विधायक मिला। इस समय के जो वर्तमान जो विधायक थे, जिनका हाल ही में lok sabha chunav के दौरान 25 मई को जिस दिन वोटिंग हो रही थी उस दिन उनका देहावसान हो गया, राकेश दौलताबाद का। और अब 2024 की तैयारी है, 2024 में कौन सा नेता कहां से हो, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण चर्चा में इस समय है तो rao narbir singh. rao narbir singh हरियाणा के पूर्व मंत्री। आपको बताता चलूं कि 2009 के विधानसभा चुनाव में बादशाहपुर से राव धर्मपाल विधायक जीत बने थे। स्वर्गीय राव धर्मपाल, उनका निधन हो चुका है, कभी सोहना से विधायक बना करते थे। 2009 के चुनाव में वो बादशाहपुर से कांग्रेस के कैंडिडेट हुए, चुनाव जीते और चुनाव जीत करके वो विधायक बने।
2009 के बाद में 2014 का विधानसभा चुनाव हुआ तो 2014 के विधानसभा चुनाव में यहाँ से विधायक बने rao narbir singh, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट। मनोहर पार्ट वन की सरकार में पाँच साल वजीर रहे rao narbir singh. 2019 का चुनाव आया तो भारतीय जनता पार्टी ने rao narbir singh का टिकट काट दिया। rao narbir singh पर भरोसा नहीं जताया और rao narbir singh के स्थान पर कैंडिडेट बनाया गया मनीष यादव को। और मनीष यादव इस चुनाव को बीजेपी के कैंडिडेट के बतौर हार गए और यहां से चुनाव जीत गए राकेश दौलताबाद निर्दलीय। मैं आपको बताता चलूं कि राकेश दौलताबाद तीनों चुनाव में कैंडिडेट थे बादशाहपुर से, 2009 में भी, 2014 में भी और 2019 में भी। 2009 में वो इंडिपेंडेंट थे, 2014 में वो इंडियन नेशनल लोकदल से आए और 2019 में वो फिर से इंडिपेंडेंट बतौर कैंडिडेट चुनाव मैदान में आए। 2019 का चुनाव जीत गए। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे केवल rao narbir singh को लेकर चर्चा में हूं। rao narbir singh जिन्हें कि 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट बनाया, उनको चुनाव में उतारा गया, चुनाव जीत गए, वो अच्छे अंतर से चुनाव जीते। और अगर मैं कहूं तो बादशाहपुर के अंदर अभी तक का जो रिकॉर्ड वोटों से जीतने का है वो rao narbir singh के नाम ही रिकॉर्ड है। लगभग अट्ठारह उन्नीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीते वो। लेकिन 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने rao narbir singh पर भरोसा नहीं जताया। कारण कई रहे और एक प्रमुख कारण रहा कि राव इंद्रजीत सिंह rao narbir singh के लिए टिकट नहीं चाहते थे। सेंट्रल मिनिस्टर थे, केंद्रीय राज्य मंत्री राव नर-, इंद्रजीत सिंह नहीं चाहते थे कि rao narbir singh को टिकट दिया जाए, क्योंकि इन दोनों नेताओं के बीच में rao narbir singh और राव इंद्रजीत सिंह के बीच 36 का आंकड़ा रहा है। वहीं जो मनोहर कृपा थी rao narbir singh पर, वो भी उतर गई, इसलिए उनका टिकट कट गया। फिर अब जब 2024 की तैयारी है तो सिनेरियो वही पुराने वाला है। राव इंद्रजीत सिंह अब भी नहीं चाहेंगे किसी भी कीमत पर कि rao narbir singh को टिकट मिले। और आप इतना माने तो राव इंद्रजीत सिंह तो यहाँ पर अपनी बेटी आरती राव के लिए टिकट चाहते हैं। अगले वीडियो में आपसे मैं जिक्र करूंगा आरती राव और बीजेपी की स्थिति को लेकर के। लेकिन इस वीडियो में क्योंकि rao narbir singh को लेकर चर्चा है तो राव इंद्रजीत सिंह नहीं चाहते कि किसी भी कीमत पर rao narbir singh को टिकट मिले। और दूसरी बात, जो मनोहर कृपा रही rao narbir singh पर 2014-2019 जिन चुनावों में rao narbir singh को सहयोग मिला, साथ मिला मनोहर लाल जी का, वो अब की बार वो मनोहर छाया भी नहीं है, क्योंकि मनोहर लाल यहाँ चाहते हैं उनके जो शागिर्द हैं जवाहर यादव, जवाहर यादव के लिए टिकट चाहेंगे मनोहर लाल, क्योंकि वो जवाहर यादव बहुत नज़दीक माने जाते हैं उनके। 2019 के चुनाव में rao narbir singh का टिकट कट करके जब मनीष यादव को मिला तो एक बार की चर्चा चली थी कि क्या rao narbir singh पार्टी छोड़ देंगे, लेकिन rao narbir singh उस चुनाव में यानी कि 2019 में मन महसूस कर रह गए और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का साथ दिया। वो जैसा भी दिया वो मतदाता जानते हैं, वहाँ की जनता जानती है, लेकिन उन्होंने पार्टी नहीं छोड़ी।
अब पिछले लगभग दो तीन महीने से आप देखें तो rao narbir singh का तेवर, क्लेवर सब कुछ बदले हुए हैं। rao narbir singh अपनी पार्टी की सरकार पर खूब उंगलियां उठाते हैं। उन्होंने गुरुग्राम के अधिकारियों पर पिछले दिनों भ्रष्टाचार के संगीन आरोप लगा दिए और कटघरे में खड़ा कर दिया अपनी ही भारतीय जनता पार्टी की सरकार को। rao narbir singh के बारे में अगर मैं कहूं तो पिछले काफी समय से वो भारतीय जनता पार्टी के प्रोग्राम्स में भी मुझे वो कम दिखाई पड़ते हैं। और अब चर्चा चल पड़ी है कि एक तरफ तो राव इंद्रजीत सिंह जो नहीं चाहते कि rao narbir singh को किसी भी कीमत पर चुनाव में टिकट मिले, दूसरा जो उन पर मनोहर लाल का जो स्नेह था वो रहा नहीं, मनोहर लाल की छत्र छाया उन पर रहेगी नहीं। ऐसे में rao narbir singh को बीजेपी में सपोर्ट कौन करेगा और बीजेपी में rao narbir singh की टिकट की पैरवी कौन करेगा, इसको लेकर के सवाल उठने शुरू हुए। और वो सवालों का कुछ जवाब तब मिलना शुरू हो गया जब rao narbir singh ने अपनी सरकार को कटघरे में करना, खड़ा करना शुरू कर दिया। वैसे आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं कि rao narbir singh हरियाणा के अंदर कई राजनीतिक दलों में रह चुके हैं। rao narbir singh उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार विधायक बने थे और उन्नीस सौ सत्तासी में वो पहली बार विधायक बने थे लोकदल के टिकट पर, चौधरी देवीलाल की पार्टी के टिकट पर। और वहां पर विधायक बनने के बाद उनको चेयरमैन बनाया गया पहले हाउसिंग बोर्ड का, और उसके बाद में rao narbir singh को मंत्री भी बनाया गया उस सरकार में, यानी कि चौधरी देवीलाल की सरकार में। तख्ता पलट हुआ देवीलाल जी का, ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री बने, rao narbir singh बगावतियों में शामिल हो गए। उसके बाद दूसरी बार rao narbir singh विधायक बने उन्नीस सौ छियानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे का शायद उन्होंने चुनाव लड़ा या नहीं लड़ा मेरी जानकारी में नहीं है, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में वो चौधरी बंसीलाल के टिकट पर विधायक बने गुरुग्राम से, फिर विधायक बन गए उन्नीस सौ छियानवे में। और विधायक बन, गुरुग्राम जिले से विधायक बने थे। और विधायक बनने के बाद rao narbir singh बंसीलाल सरकार में वजीर रहे, मंत्री रहे। और यहाँ भी rao narbir singh बाद में बगावती हो गए और चौधरी बंसीलाल की सरकार गिरने में, गिराने में rao narbir singh का भी अहम किरदार था। उसके बाद में rao narbir singh दो हज़ार के चुनाव में और दो हज़ार पाँच का चुनाव और दो हज़ार नौ का चुनाव, इस दौरान में कभी कांग्रेस में रहे, कभी हरियाणा जनहित कांग्रेस में रहे। हरियाणा जनहित कांग्रेस यानी कि कुलदीप बिश्नोई की जो पार्टी थी, जो बाद में कांग्रेस में मर्ज हुई और कुलदीप बिश्नोई खुद बाद में उसके बाद यानी कि अपनी पार्टी को कांग्रेस में मर्ज कराने के बाद खुद कुलदीप बिश्नोई भाजपा में मर्ज हो गए। तो उन कुलदीप बिश्नोई की पार्टी से lok sabha का चुनाव भी लड़ा rao narbir singh ने। दो हज़ार चौदह के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने उनको टिकट दिया और भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर विधायक बनके मंत्री बने। पहला मौका था जब rao narbir singh बगावती नहीं हुए विधायक बनने के बाद, यानी कि दो बार जब वो विधायक बने थे तो अपनी पार्टियों से बगावत कर दी थी, लेकिन दो हज़ार चौदह में rao narbir singh तो बगावती नहीं हुए, भारतीय जनता पार्टी ने जरूर rao narbir singh के साथ बगावत कर दी। इसे बगावत ही कहेंगे कि उनका टिकट काट दिया गया।
अब rao narbir singh 2024 की तैयारी में हैं और जो मैं आपको बता रहा हूं कि बड़ी चर्चाएं हैं कि उनका जो, और आप लोगों ने सुने भी होंगे, देखे भी होंगे, जो राजनीति में रुचि रखते हैं, तो rao narbir singh के जो भाषण हैं, जो उनके तेवर हैं, वो कह भी चुके हैं कि अगर टिकट नहीं मिलेगा तो चुनाव तो लड़ूंगा, चाहे निर्दलीय लड़ना पड़े। और अब इस बीच चर्चा शुरू हो गई है कि क्या rao narbir singh टिकट वितरण का इंतज़ार भी नहीं करेंगे, क्या भारतीय जनता पार्टी उनको टिकट देगी या नहीं देगी, इसका इंतज़ार भी rao narbir singh शायद ही करें। इस प्रकार की चर्चाएं आजकल दक्षिण हरियाणा के राजनीतिक गलियारों में खासकर हैं और उसके पीछे कारण वही है मेन कि उनको लगता होगा शायद, और लोग जो जो पॉलिटिकल लोग हैं, जो राजनीतिक गतिविधियों में रुचि रखते हैं जो लोग हैं, उनको भी लग रहा है कि rao narbir singh को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिलना इतना आसान नहीं है। तो ऐसे में rao narbir singh कौन सा कदम उठा सकते हैं? मैंने आपको बताया कि पार्टी बदलना rao narbir singh के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। वो तो सत्ता में रहते हुए पार्टी बदल लिया करते थे, तो अब तो उनके साथ में अगर आप राजनीतिक लोग माने तो अन्याय था, उनको टिकट नहीं मिला, इसलिए उनको पार्टी बदलना और कोई उन पर लांछन भी नहीं आएगा ऐसे में, क्योंकि उनके पास पिछले पाँच साल से किसी भी प्रकार का कोई लाभ का पद भी नहीं था। अब मैं जो बता रहा हूं आपको कि चर्चाएं हैं कि rao narbir singh टिकट वितरण का इंतजार भी नहीं करेंगे और हो सकता है उससे पहले ही वो पाला बदल लें। और चर्चाएं कुछ ऐसी हैं कि rao narbir singh पाला बदल करके हाथ पकड़ लें, यानी कि कांग्रेस में चले जाएं। मैं आपको बताता चलूं कि बादशाहपुर के अंदर कांग्रेस के पास भी 2009 के चुनाव के बाद कोई सशक्त प्रत्याशी नहीं मिला कांग्रेस को। अगर आप मैं आपसे बात करूं 2014 के चुनाव की, तो 2014 के चुनाव में भी कांग्रेस यहां पर चौथे पांचवें नंबर में चली गई थी। और अगर आपसे मैं 2019 की बात करूं तो राव कमलवीर कैंडिडेट थे, मिंटू बोलते हैं उनको, और राव कमलवीर rao narbir singh के भाई हैं, rao narbir singh के भाई हैं राव कमलवीर। और राव कमलवीर शरद यादव के बड़े नज़दीकी हुआ करते थे, स्वर्गीय शरद यादव के, और कांग्रेस का उनको टिकट मिला 2019 के चुनाव में, लेकिन राव कमलवीर सिंह को पाँच फीसद वोट भी नहीं मिला। यानी कि जो जीतने वाले कैंडिडेट को वोट था वो एक लाख से ज़्यादा था, और जो हारने वाले कैंडिडेट जो चौथे पांचवें नंबर पर आए, बहुजन समाज पार्टी से भी पीछे चले गए थे कमलवीर सिंह, और उनको मात्र 4.7 परसेंट वोट मिला, लगभग दस हज़ार के आसपास। इस हालात में क्योंकि कमलवीर सिंह तो चाहे भले ही कांग्रेस के अंदर हैं, भले ही वो राहुल गांधी के नज़दीक हैं, लेकिन आज भी कहीं जलवा उनका दिखाई नहीं देता। दूसरी तरफ अगर देखें तो rao narbir singh का दबदबा और जलवा कायम है। rao narbir singh जो अपनी सभाएं कर रहे हैं उनमें एक अच्छी खासी भीड़ भी हो रही है। कांग्रेस से कलेक्शन भी rao narbir singh का जुड़ा हुआ है, क्योंकि राव दान सिंह जो महेंद्रगढ़ के विधायक हैं, जिनको टिकट मिला था भिवानी महेंद्रगढ़ lok sabha का, वो rao narbir singh के समधी हैं।
हालांकि वो संकट में हैं आजकल, उनके यहाँ तमाम ईडी वीडी की कार्रवाई चल रही है, लेकिन रिश्तेदारी उनकी नज़दीक की है। rao narbir singh राव दान सिंह के समधी हैं और इस लिहाज से उनके उनकी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस आला कमान में अप्रोच होना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। इधर क्योंकि लगता ही है कि भारतीय जनता पार्टी से उनको टिकट की कोई आस है नहीं, उस हालात में ये चर्चाएं बड़ी तेज हैं कि rao narbir singh कांग्रेस से कांग्रेस का हाथ पकड़ के कांग्रेस में शामिल होकर के अगला चुनाव कांग्रेस के टिकट पर लड़ सकते हैं। वैसे आपको क्या लगता है कि अगर rao narbir singh कांग्रेस में जाए तो क्या उनकी राह आसान होगी, उनको कांग्रेस में टिकट आसानी से मिल सकता है? आपको क्या लगता है कि rao narbir singh क्या जिताऊ कैंडिडेट हो सकते हैं और rao narbir singh के रूप में कांग्रेस को बढ़त मिल सकती है? और सबसे प्रमुख सवाल, आपको क्या लगता है कि दक्षिण हरियाणा में अब की बार कांग्रेस का प्रदर्शन कैसा रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।